हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस वीडियो में जलवायु विज्ञानी क्लाइमेटोलॉजिस्ट का जियोग्राफी में क्या क्या योगदान है, इसको इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। पहले जलवायु और मौसम वैज्ञानिक किसे कहते हैं, इसको जान लेते हैं। वह व्यक्ति जो जलवायु और मौसम का अध्ययन करता है वह उसकी जानकारी रखता है, उसे जलवायु विज्ञानी या मौसम विज्ञानी के नाम से जाने जाते हैं। पहला है एडमंड हेले, सोलह सौ छप्पन से सत्रह सौ बयालीस तक इसका योगदान रहा। यह प्रादेशिक खगोल विज्ञान, मौसम भूविज्ञानी, मौसम विज्ञानी व भूविज्ञानी थे। हेले महोदय ने मानसून की उत्पत्ति संबंधित तापीय संकल्पना का प्रतिपादन सोलह सौ छियासी में किया था, जिसे शास्त्रीय संकल्पना के नाम से भी जाना जाता है। इस संकल्पना के अनुसार मानसून पवन बड़े पैमाने पर चलने वाली स्थल और जल समीर का विस्तृत रूप है। इन्होंने अपने यह संकल्पना में बताया था। अगला है जी जी कोरियालिस, सत्रह सौ बयानवे से अठारह सौ तिरालीस तक इसका योगदान रहा। यह एक फ्रांसीसी गणितज्ञ थे। इन्होंने बताया कि पृथ्वी का घूर्णन बल सबसे ज़्यादा भूमध्य रेखा पर होता है, ध्रुवों पर सबसे कम कोरियालिस बल का प्रभाव रहता है। भूमध्य रेखा पर सबसे कम और ध्रुवों की ओर यह बढ़ता जाता है। इस बल को विस्तृत व्याख्या विलियम फेरल ने की थी, इसलिए इसे फेरल के नियम भी कहते हैं, जिसे कोरियालिस प्रभाव कहे जाते हैं। उत्तरी गोलार्ध में चलने वाली हवा अपनी मूल दिशा से दाईं ओर तथा दक्षिणी गोलार्ध में बाईं ओर मुड़ जाती हैं। इसकी व्याख्या के बाद फेरल ने की थी, जिसे फेरल के नियम कहते हैं। अगला है हलमान फ्लोन, अठारह सौ बारह से उन्नीस सौ संतानवे तक इसका योगदान रहा। यह एक जर्मन जलवायु वेत्ता हैं, विश्व के महान जलवायु वेत्ता में से एक हैं। यह बान विश्वविद्यालय में प्रोफेसर रह चुके हैं। प्लान प्रथम व अग्रणी जलवायु वेत्ता थे। इन्होंने जलवायु परिवर्तन पर अपना शोध कार्य किए थे। इसका प्रमुख बुक है, इसके बारे में जान लेते हैं। इसका प्रमुख बुक है climate and weather, anthropogenic climate change, जो उन्नीस सौ इकतालीस में यह बुक आया था और यह बहुत ही फेमस बुक है। एग्जाम में इस बुक के बारे में पूछे जाते हैं कि यह anthro climate and the weather book को किसने दिया था। इस प्रकार से प्रश्न हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। फ्लान महोदय ने विषुवत रेखी पछुआ पवन का नामकरण किया था। पछुआ पवन का नामकरण किसने किया था? तो फिर प्लान महोदय ने पछुआ पवन का नामकरण किया था। इन्होंने मानसून की उत्पत्ति संबंधित गति संकल्पना का प्रतिपादन उन्नीस सौ इक्यानवे में किया था। मानसून संबंधी गति संकल्पना का प्रतिपादन किसने किया था? इस प्रकार से प्रश्न एग्जाम में आ सकते हैं। तो हरमान फ्लोन महोदय ने मानसून संबंधित मानसून की उत्पत्ति संबंधी गति संकल्पना का प्रतिपादन किया था। इन्होंने बताया कि इस संकल्पना के अनुसार विषुवत रेखी पछुआ पवन ही दक्षिण पश्चिम मानसून पवने हैं। इन्होंने यह अपने संकल्पना में यह बताया। सी एच डी बॉय बलेट अठारह से सत्रह से अठारह सौ नब्बे तक यह रहा। डच मौसमविद व जलवायु वेत्ता यह थे। मुख्य रूप से यह बॉय बलेट के नियम के लिए जाना जाता है। यह नियम वायु और वायुदाब की दिशा से संबंधित है, अर्थात इस नियम के अनुसार उस दिशा पर मुंह करके यदि खड़ा हुआ जाए अथवा हवा जिस दिशा से आ रही है उस दिशा में पीठ करके खड़ा हुआ जाए तो उत्तरी गोलार्ध उच्च वायु दाब दाईं ओर और निम्न वायु दाब बाईं ओर होगा और यह दक्षिण गोलार्ध में उच्च दाईं और बाईं ओर निम्न निम्न वायु दाब होगा। अगला है विलियम फेरल, 1817 से उन्नीस सौ इक्यानवे तक इसका योगदान रहा। यह एक अमेरिकन मौसमविद व जलवायु वेत्ता थे। विलियम फेरल ने एक सिद्धांत विकसित किया जो कि मध्य अक्षांशीय वायुमंडलीय परिकोशिका को विस्तृत रूप से समझा जा सकता है, जिसे फेरल कोशिका के नाम से भी जाने जाते हैं। विलियम फेरल महोदय ने हेडली के सिंगल सेल व सर्कुलेशन सिद्धांत में इन्होंने संशोधन किया था। फेरल के नियम फेरल के नियम के अनुसार यह नियम हवा और उसके विक्षेप दिशा से संबंधित है। इस नियम के अनुसार हवा जिस दिशा में जा रही है उस दिशा में यदि मुंह करके खड़ा हो जाए तो, अथवा जिस दिशा में जिस दिशा से हवा आ रही है उस दिशा में पीठ करके यदि खड़ा हुआ जाए तो हवा का विक्षेप अपनी मूल दिशा से उत्तरी गोलार्ध में दाईं ओर तथा दक्षिणी गोलार्ध में बाईं ओर मुड़ जाती है। यह नियम को कोरियोलिस बल की व्याख्या करता है। यह नियम कोरियोलिस बल की व्याख्या करता है। अगला है जॉर्ज हेडले, सोलह सौ पचासी से सत्रह सौ अड़सठ तक इसका योगदान रहा। यह एक ब्रिटिश मौसम विज्ञानी हैं। इन्होंने सर्वप्रथम वायुमंडलीय प्रक्रिया का स्थापना किया था। इन्होंने सिंगल सेल सर्कुलेशन तापीय प्रत्यक्ष कोशिकाओं के लिए जाने जाते हैं। उष्णकटिबंधीय वायुमंडलीय परिसीमन को इन्होंने समझाया था।
प्राथमिक परिसरण तंत्र को इन्होंने समझाया, जिसे हेडली कोशिका के नाम से भी जाने जाते हैं। इन्होंने मानसून की उत्पत्ति को भी समझाया। हेडली कोशिका के उलट जाने से मानसून की उत्पत्ति होती है, इन्होंने बताया था। अगला है लुइक हावर्ड, जो सत्रह सौ बहत्तर से अठारह सौ चौरासी तक यह रहा। ब्रिटेन के यह एक मौसम विज्ञानी हैं। इन्होंने बादलों इन्होंने बादलों का वर्गीकरण और उसका नामकरण किया था, इसलिए इसे बादलों का वर्गीकरण व उसके नामकरण के लिए जाने जाते हैं। इसे ब्रिटेन में मौसम विज्ञान के पिता भी कहे जाते हैं। अगला है गिलबर्ट वाकर, अठारह सौ अड़सठ से उन्नीस सौ अंठावन तक इसका योगदान रहा। यह एक ब्रिटिश मौसम विज्ञानी हैं। वाकर कोशिका और दक्षिण दोलन के लिए यह जाने जाते हैं। अगला है नेपियर शॉ, अठारह सौ चौवन से उन्नीस सौ पैंतालीस तक इसका योगदान रहा। यह एक ब्रिटेन यह एक ब्रिटेन मौसमविद ट्रोपोपॉज सोमसीमा का नामकरण इन्होंने किया था। शाह व लेम्फर्ड ने मिलकर शीतोष्ण कटिबंध चक्रवात की उत्पत्ति के संबंध में गतिज संकल्पना सिद्धांत का प्रतिपादन उन्नीस सौ इक्यानवे में इन्होंने किया था, जिसे लहर तरंग सिद्धांत के नाम से भी जाने जाते हैं या इसे लहर तरंग सिद्धांत भी कहते हैं। अगला है विल्हेम वर्कनिज, जो अठारह सौ पैंसठ से उन्नीस सौ इक्यावन तक इसका योगदान रहा। यह नॉर्वे का भौतिक विज्ञानी व मौसमविद थे। यह यह मौसम की व्याख्या करने के लिए विशेष रूप से जाने जाने वाले जलवायु विज्ञानी थे। मेट्रोलॉजिया एंड हाइड्रोग्राफी पुस्तक अपने पुत्र जैवक वर्कनिज के साथ मिलकर इन्होंने लिखा था। शीतोष्ण कटिबंध चक्रवात की उत्पत्ति के लिए ध्रुवीय वाताग्र सिद्धांत का इन्होंने प्रतिपादन किया, जो कि ये एक सर्वमान्य सिद्धांत हैं। ध्रुवीय वाताग्र सिद्धांत का इन्होंने प्रतिपादन किया था। इन्होंने शीतोष्ण चक्रवात की उत्पत्ति में छह अवस्था बताई थी। अगला है टार्ना वग्र रान, अठारह सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ सत्तर तक इसका योगदान रहा। यह एक स्वीडन मौसम वैज्ञानिक थे। बर्गरान प्रक्रिया के लिए जाने जाते हैं। यह एक बर्गरान प्रक्रिया के लिए जाने जाते हैं। वर्षा होने की प्रक्रिया को बर्गरान प्रक्रिया कहते हैं। सबसे पहले इन्होंने बर्गरान प्रक्रिया को अल्फ्रेड वेबर।
ने समझाया था। बर्गरान में प्रक्रिया को समझाया जिसे जिसे विकसित किया फ्रीडरसन ने, अतः वेगरान वेगनर वेगरान फिल्डरसन थ्योरी भी कहते हैं। इसे वेगनर ने बर्गरान फिल्डरसन थ्योरी भी कहते हैं। टार्न बर्गरान व सालबर्ग ने वायु राशि की वाताग्र निर्माण की उत्पत्ति को इन्होंने समझाया था। कार्ल बर्गरान ने शीतोष्ण कटिबंध क्षेत्र में मौसम की व्याख्या इन्होंने किया तथा इसके बारे में इन्होंने समझाया। सी जी रॉबसी अठारह सौ अंठानवे से उन्नीस सौ सत्तावन तक इसका योगदान रहा। यह एक स्वीडन के मूल निवासी मौसम विज्ञानी थे। इन्होंने राबसी तरंगों की खोज की। यह उच्च वायुमंडल में तीव्र गति से चलने वाली वायुमंडलीय हवा है, जिसे जेट धारा भी कहे जाते हैं। राबसी तरंग की खोज करने वाले भूगोलवेत्ता सी जी राबसी महोदय हैं, जिसे यह तरंग को जेट धारा के रूप में भी जाने जाते हैं। अगला है पीटरसन, अठारह सौ अंठानवे से उन्नीस सौ चौहत्तर तक इसका जियोग्राफी में योगदान रहा। यह नॉर्वे के मौसम विज्ञानी थे। इन्होंने वायु राशि और वाताग्र के निर्माण पर इन्होंने कार्य किया था। इंट्रोडक्शन टू मेट्रियोलॉजी इसका प्रमुख बुक है। इन्होंने इस बुक में शीत कटिबंधी क्षेत्र के लिए बताया, क्षेत्र के बारे में बताया। अगला है पी कोटेश्वरम। पी कोटेश्वरम इन्होंने भारतीय मानसून की उत्पत्ति के संबंध में बताया। 1975 में इन, इनको पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया। इसका प्रमुख बुक है वाटर फ्रॉम वेदर, जो उन्नीस सौ छिहत्तर में यह प्रकाशित हुआ। कोटेश्वरम ने देशांतरी मानसून कोशिकाओं का पता लगाया। पी कोटेश्वरम ने जापानी प्रोग टुंग सिंह के साथ मिलकर भारतीय मानसून की उत्पत्ति को इन्होंने समझाया था। भारतीय मानसून की उत्पत्ति को समझाने वाले भूगोलवेत्ता हैं पी कोटेश्वरम। इसका प्रमुख सिद्धांत है पूर्वी जेट धारा सिद्धांत। पूर्वी जेट धारा सिद्धांत को इस, इन्होंने दिया था। पूर्वी जेट धारा की उत्पत्ति का संबंध में तिब्बत के पठार से है। पूर्वी जेट धारा की उत्पत्ति का संबंध तिब्बत के पठार से है, इन्होंने अपने सिद्धांत में बताया था। अगला है सी डब्ल्यू थार्नवेट, अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ तिरानवे तक यह रहा इसका योगदान। यह एक अमेरिकन जलवायु वेत्ता हैं। अंकिस विश्वविद्यालय में यह प्रोफेसर रह चुका था। यह विश्व जलवायु के वर्गीकरण के लिए प्रसिद्ध हैं। इसके प्रमुख बुक हैं, इसके बारे में जान लेते हैं।
The climate of North America, जो उन्नीस सौ इक्यासी में यह बुक प्रकाशित हुआ। 1936 में विश्व की जलवायु का वर्गीकरण इन्होंने प्रस्तुत किया था। तापीय दक्षता और वर्षा प्रभाविता का इन्होंने दो आधार दिए। 1948 में इन्होंने इस पर बुक पर संशोधन किया, वाष्पोत्सर्जन के आधार बनाया और वाष्पीकरण द्वारा जल का चला जाना इसे बताया। अगला है रिकिक पालमेन। रिकिक पालमेन अठारह सौ छियानवे से उन्नीस सौ पचासी तक रहा। यह फ्रीडमैन का मौसम विज्ञानी था। इसका योगदान मौसम के आंकड़ों को इकट्ठा करने में था। कोपेन कोपेन अठारह सौ छियालीस से उन्नीस सौ चालीस तक इसका योगदान रहा। यह एक जलवायु वेत्ता है। इन्होंने विश्व की जलवायु का वर्गीकरण किया था, इसलिए इसे विश्व की जलवायु के वर्गीकरण के नाम से जाने जाते हैं। जर्मन का मौसमविद, जलवायु वेत्ता और वनस्पति शास्त्री था। 1931 में विश्व जलवायु का इन्होंने वर्गीकरण कर प्रस्तुत किया और वर्ष जो तापमान और वर्षा के आधार पर था। अगला है जी टी त्रिवर्था। त्रिवर्था महोदय अठारह सौ छियानवे से उन्नीस सौ चौवालीस उन्नीस सौ चौरासी तक इसका योगदान रहा। यह एक अमेरिकन जलवायु वेत्ता हैं, वह जनसंख्या भूगोल वेत्ता भी इसे कहा जाता है। इन्होंने कोपेन के जलवायु वर्गीकरण का डब्ल्यू जे केंड्यूल अठारह सौ चौरासी से उन्नीस सौ पैंसठ तक इसका योगदान रहा। यह एक ब्रिटेन जलवायु वेत्ता व मौसम विज्ञानी थे। इसका प्रमुख बुक है the climate of the continents, जो 1922 में यह बुक प्रकाशित हुआ। इन्होंने ब्रिटेन की जलवायु के बारे में विस्तार से अपने इस बुक में समझाया था। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी प्रकार के वीडियो का सीरीज हमारे प्लेलिस्ट में है, आप वहां से जाकर सभी वीडियो को देख सकते हैं। Thank you.